ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल इस तरह की क्रीमी और फ्लफ़ी ice-cream सिर्फ दूध और मलाई से बनके तैयार हुई है। आप इसका टेक्सचर देखिए गाइस, कितना क्रीमी, बिल्कुल जैसा हम ice-cream के ब्रिक में से निकालते हैं बिल्कुल वैसा। और इसे मैंने बनाया है बिना किसी प्रिजर्वेटिव या स्टेबलाइज़र के। और आप इसका टेक्सचर देखिए कितनी बढ़िया जालीदार और बिना आइस क्रिस्टल के हमारी ice-cream बन के तैयार हुई है। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कि कैसे बनती है ये पार्लर स्टाइल ice-cream.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PET POOJARECIPES की अपनी रसोई में और मैं हूं पूजा। इस वीडियो में आज हम बनाएंगे बिना दूध को गाढ़ा किए, बिना घंटे लगाए, बिना रढ़ाए बहुत ही स्वादिष्ट बिल्कुल मार्केट जैसी tuti fruity ice-cream. तो चलिए शुरू करते हैं रंग बिरंगी बहुत स्वादिष्ट tuti fruity ice-cream बनाना।
इसे बनाने के लिए यहाँ हमने एक किलो फुल फैट क्रीम वाला दूध लिया है और इसको हम एक गाढ़े तले वाले पैन में गैस पे चढ़ा लेते हैं। और जब तक ये दूध गर्म होता है, यहाँ दो किलो दूध अलग से मैंने उबाल के फ्रिज में रखा था, जो हम घर में रोज़मर्रा के काम में लेते हैं। और उसके ऊपर से ये देखिए बिल्कुल गाढ़ी मलाई रोटी की तरह अलग हो गई है। तो इसको हमें निकाल लेना है एक छेद वाले चम्मच से, बिल्कुल इस तरह से। अब ये दूध जो हमने गैस पे चढ़ाया था, इसमें तीन बड़े चम्मच cornflflour एक कटोरी में हम ले लेंगे। और दूध अभी हमारा हल्का गुनगुना है, गर्म नहीं हुआ है। तो गुनगुने दूध के तीन बड़े चम्मच हम इस तरह से ले लेंगे इस cornflflour में। और इस cornflflour को घोल के दूध में हमें एक अच्छी सी स्लरी बना के तैयार करनी है, बिल्कुल इस तरह की। ये देखिए हम गुनगुना दूध ले रहे हैं इसलिए क्योंकि cornflflour में गांठें ना पड़े। अगर हम गर्म दूध लेंगे तो cornflflour उस दूध की गर्मी से कटोरी में ही पक जाएगा और गांठें बन सकती है। तो इस बात का ध्यान रखें कि जब दूध हल्का गुनगुना है तभी आप एक कटोरी में इस तरह से cornflflour की स्लरी बना के एक तरफ अलग रख लीजिए और फिर दूध को उबलने दीजिए। और जब दूध में इस तरह से एक उबाल आ जाएगा तब हम गैस को मीडियम टू लो कर देंगे और एक बार इस तरह से पलटा चला के हम दूध को हिला लेते हैं। जब दूध हल्का सा नीचे बैठ जाए तो जो मलाई हमने निकाल के कटोरे में अलग रखी थी वो मलाई भी हम इसी दूध में मिक्स कर देंगे। ये देखिए, ये मलाई इसी में डाल देते हैं। और बिल्कुल दो मिनट के लिए इस तरह से हिलाते हुए हम दूध को चला लेते हैं। इसे ज़्यादा रिड्यूस करने की ज़रूरत नहीं है, बस मलाई इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। और मलाई ऐड करने के बाद आप देखेंगे कि दूध वैसे ही बहुत अच्छा क्रीमी और गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो इस तरह से बिल्कुल दो मिनट के लिए हम पलटा चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे पका लेंगे।
और दो मिनट इसे पकाने के बाद ये जो cornflflour की स्लरी, ये जो घोल हमने बना के अलग रखा था, देखिए बिल्कुल स्मूथ है, इसमें कोई गांठें नहीं होनी चाहिए। तो ये स्लरी हम इसमें डाल के और एक बार हिला के अच्छे से मिक्स कर देंगे। और cornflflour डालने के बाद अब हम इसमें एक कटोरी चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आप शुगर फ्री में बनाना चाहते हैं तो छः से सात टेबलेट आप इसके अंदर शुगर फ्री के इस समय डाल दीजिए और इस तरह से हिला के चीनी को भी हम मिक्स कर लेते हैं और मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट हम इसको इसी तरह से रिड्यूस कर लेंगे। और तीन से चार मिनट धीमी आंच पे लगातार पकाने के बाद आप देखिए इस तरह से चम्मच की सतह पे ये दूध कोट होने लगेगा, एक गाढ़ी सी परत चम्मच पे बननी शुरू हो गई है। तो इसका ये मतलब है कि cornflflour बहुत बढ़िया पक गया है और दूध हमारा तैयार है। ये देखिए इस स्टेज पे कितना गाढ़ा और बढ़िया कंसिस्टेंसी वाला ये हो गया है। तो गैस को अब हम बंद कर देंगे। और अब बर्तन को गैस से उतार के हम इस तरह से हल्का सा खुला ढक्कन लगा के इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, जिससे कि भाप इसमें से अच्छे से बाहर निकलती रहे। और जब हमारा ice-cream का मिक्सचर ठंडा हो जाएगा तो ये और भी गाढ़ा और मलाईदार हो जाएगा। ये देखिए कितनी बढ़िया कंसिस्टेंसी वाला ice-cream का घोल बन के तैयार हुआ है। अब इसमें खुशबू और फ्लेवर के लिए सबसे पहले हम डालेंगे वेनिला एसेंस आधा चम्मच। तो ये वेनिला एसेंस डाल लिया है। उसके बाद हम डालेंगे पाइनएप्पल एसेंस। अगर आपके पास ऑरेंज का एसेंस है तो इसकी जगह आप वो भी डाल सकते हैं। ये हम सारे फ्रूट्स के फ्लेवर इसमें मिला रहे हैं, जिससे कि जो tuti fruity ice-cream में मिक्स फ्रूट वाला फ्लेवर होता है वो हमारी ice-cream में उभर के आ सके। तो पाइनएप्पल एसेंस भी हमने कुछ बूंदें डाल दी है। अब मैं डाल रही हूँ रोज़ एसेंस या गुलाब के फ्लेवर का कोई भी एसेंस आपके पास हो तो वो आप डाल सकते हैं। और अगर ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे रूह अफ़ज़ा शरबत जो आता है वो भी डाल सकते हैं। आपका काम बिल्कुल वैसा ही हो जाएगा जो रोज़ एसेंस करता है। तो मेरे पास यहाँ रोज़ एसेंस पड़ा था तो मैं ये डाल देती हूँ। और सारे एसेंस को एक बार हम हमारे ice-cream मिक्सचर में इस तरह से हिला के मिक्स कर लेते हैं। बहुत बढ़िया फ्रूटी फ्लेवर्स वाली खुशबू इस समय आ रही है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस तरह से ice-cream का। तो इन सबको मिक्स कर लेते हैं। और अब इसमें मार्केट वाला लुक लाने के लिए मैं डाल रही हूँ एक पिंच येलो फूड कलर। अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। आपकी ice-cream वाइट कलर की बनेगी। मैं इसे मार्केट स्टाइल बना रही हूँ तो हल्का सा मैंने इसमें फूड कलर डाल दिया है। और अगर आप रोज़ एसेंस की जगह रूह अफ़ज़ा डाल रहे हैं तो आपकी ice-cream वैसे भी रेडिश पिंक कलर की ही बनेगी, तो आपको कलर डालने की ज़रूरत नहीं है। फूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। तो अब हमारा ice-cream मिक्सचर हो गया है तैयार। तो इसको अब हम एक प्लास्टिक कंटेनर में डाल देते हैं।
और इसका लिड लगा के इसको दो घंटे के लिए हमें फ्रीज़र में रख देना है, जिससे कि हमारी ice-cream आधी जम जाए। हमें अभी पूरी ice-cream नहीं जमानी है, सिर्फ दो घंटे के लिए इसे फ्रीज़र में रखेंगे। और दो घंटे बाद इसे फ्रीज़र में से निकाल के चेक करते हैं। ice-cream हमारी आधी जमी है, सेमी सॉलिड कंडीशन में है इस समय ये, मतलब हल्की सी लिक्विड है, हल्की जमनी शुरू हो गई है। तो इस स्टेज पे हम इस मिक्सचर को डाल देंगे मिक्सी के जार में और अब ढक के हमें इसे दो तीन बार चला लेना है। तो चलिए हमारे ice-cream मिक्सचर को हम चर्न कर लेते हैं। और बिल्कुल दो से तीन बार धीमी स्पीड पे मैंने इस मिक्सचर को चलाया है और ये देखिए बहुत बढ़िया फ्लफ़ी एयरेशन इसमें हो गया है, आपको बबल्स दिख रहे होंगे। तो बस अब हम हमारे स्मूथ ice-cream मिक्सचर को फिर से कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे। और अब हम हमारे ice-cream के मिक्सचर में डाल देंगे tuti fruity. जी हाँ, जिससे इस ice-cream का नाम पड़ा है, कुछ लोग चेरी भी बोलते हैं इसको। तो चेरी डाल लेते हैं तीन से चार चम्मच भर के, बिल्कुल इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे, इसे हिलाने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप धीरे धीरे नीचे बैठ जाएगी फ्रीज़र में। तो ये सारी tuti fruity मैं डाल देती हूँ इसमें। और बस अब हमें इसे ढक देना है एक क्लिंग फिल्म से इस तरह से। अगर क्लिंग फिल्म नहीं है तो आप दूध की थैली को साफ धो के उससे ढक सकते हैं। इससे क्या होगा कि हमारी ice-cream में आइस क्रिस्टल नहीं जमेंगे। और अब इस क्लिंग फिल्म के ऊपर इस डिब्बे का ढक्कन लगा के हमें इस ice-cream बॉक्स को सात से आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देना है और तकरीबन आठ घंटे में ice-cream हमारी जम के तैयार हो जाएगी। और ice-cream जमने के बाद हमने इसे फ्रिज में से निकाल लिया है और अब इसको हम चेक करेंगे। क्लिंग फिल्म हम हटा लेते हैं और देखते हैं ice-cream कैसी जमी है। ये देखिए बहुत बढ़िया, जैसी हम मार्केट से ब्रिक लाते हैं बिल्कुल वैसी ही जमी है। तो चलिए अब इसकी हम करेंगे प्लेटिंग। यहाँ मैंने ले ली है एक ice-cream पुडिंग बोल। आप चाहें तो वो जो लंबी वाली टॉल ग्लासेस होती हैं उसमें भी इसकी प्लेटिंग कर सकते हैं। और अब ice-cream स्कूपर की सहायता से हम इसके छोटे-छोटे स्कूप निकाल लेंगे। अगर आपके पास ice-cream स्कूपर नहीं है तो आप करछी से भी निकाल सकते हैं। और ये देखिए गाइस, वाटर टेक्सचर आप देख रहे हैं कितनी क्रीमी और गाढ़ी ice-cream हमारी जमी है और इसमें कोई स्टेबलाइज़र या इमल्सीफायर हमने नहीं डाला है, कोई जिलेटिन नहीं है, सिर्फ दूध, मलाई और cornflflour से इतनी बढ़िया ice-cream हमारी जम के तैयार हुई है। एक और स्कूप मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी स्मूथ ice-cream है हमारी, कहीं भी आइस क्रिस्टल इसमें नहीं है। बहुत ही बढ़िया ice-cream इस recipe से बन के तैयार होती है, तो आप ज़रूर ट्राई करें इस recipe को। और इस तरह से हमने पूरी बोल ice-cream की छोटे-छोटे स्कूप से भर के तैयार कर ली है और देखिए कितनी बढ़िया और टेम्पटिंग ये इस समय लग रही है, है ना, बिल्कुल गाढ़ी, क्रीमी और मलाईदार जैसी हम मार्केट से लेके आते हैं। तो बस अब देर किस बात की, हमारी स्वादिष्ट ice-cream को हम फाइनली गार्निश कर लेते हैं थोड़ी सी tuti fruity से।
और अब लगा लेते हैं इसमें ice-cream स्पून। और ये देखिए, बिल्कुल ice cream parlour style tutti frutti तैयार है। सिर्फ एक किलो दूध से हमने इसे बनाया है, घर में ही उपलब्ध सामग्री से। तो आप भी इन गर्मियों में अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें ये market style tutti frutti ice cream. और इसी तरह की इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए PET POOJA RECIPES को सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।